नमस्कार, मैं यशस्वी गुप्ता एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ Live Law के इस सीरीज में, जहां हम आज Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 यानी BNSS पर चर्चा करेंगे। हमने पहले इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 और इंडियनपेनलकोड 1860 की जगह लेने वाले भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 और भारतीय न्याय संहिता 2023 को इस सीरीज में कवर कर लिया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जरूर विजिट करें। अब हम बात करेंगे Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023, जिसने दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की जगह ली है। BNSS में टोटल 531 सेक्शंस और 37 चैप्टर्स हैं। वहीं CrPC में 484 सेक्शंस और 39 चैप्टर्स थे। आइए BNSS में किए गए नए बदलावों के बारे में जानकारी हासिल करते हैं और तुलनात्मक रूप से बात करते हैं। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि CrPC की वो कौन से सेक्शंस हैं जो BNSS से हटा दी गई हैं। Section 2F India, section 2K metropolitan area, section 2Q pleader, section 2T prescribed, section 8 metropolitan areas, section 10 subordination of assistant session जजेस, section 16 court of metropolitan magistrate, section 17 chief metropolitan magistrate and additional chief metropolitan magistrate, section 18 special metropolitan magistrate, section 19 subordination of metropolitan magistrates, section 27 jurisdiction in the case of juveniles, section 144A power to prohibit carrying arms in procession or mass drill or mass training with arms, section 153 inspection of weights and measures, section 355 metropolitan magistrates judgment, section 357B compensation to be in addition to fine under section 326A और section 376D of IPC, section 404 statement by metropolitan magistrate of grounds of his decision to be considered by high court. चलिए अब हम उन सेक्शंस के बारे में बात करते हैं जो BNSS में जोड़ी गई हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं कि हम हर सेक्शन को इस सीरीज में विस्तार से नहीं देख पाएंगे, लेकिन कुछ प्रमुख परिवर्तनों पर जरूर नजर डालेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं चैप्टर 1 में सेक्शन 2 की, जो परिभाषाओं यानी डेफिनेशन से संबंधित है। इसके अंतर्गत 5 नई परिभाषाएं जोड़ी गई हैं। सेक्शन 21A जो बात करता है ऑडियो वीडियो इलेक्ट्रॉनिक मीन्स के बारे में, सेक्शन 21B जो बेल को परिभाषित करता है, सेक्शन 21D जो बेल बॉन्ड के बारे में बात करता है, सेक्शन 21E bond को परिभाषित करता है और सेक्शन 21I बात करता है इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के बारे में। विक्टिम की परिभाषा जो CrPC के सेक्शन 2WA में थी और अब BNSS के सेक्शन 2Y में है, इसकी परिभाषा में बदलाव है। BNSS के अनुसार कोई भी व्यक्ति जिसने किसी अक्यूज के एक्ट या ओमिशन के कारण कोई हानि या चोट झेली है और इसमें पीड़ित के गार्डियन या legal हायर को भी शामिल किया गया है, तो उसे विक्टिम या पीड़ित बोलेंगे। जबकि CrPC के अनुसार ऐसा व्यक्ति जिसने किसी अक्यूज के एक्ट या ओमिशन के कारण कोई हानि या चोट झेली हो, उसे पीड़ित कहते थे।
और साथ ही BNSS में प्लीडर शब्द को एडवोकेट से बदल दिया गया है। BNSS के चैप्टर टू और थ्री आपराधिक न्यायालयों और कार्यालयों का गठन व न्यायालयों की शक्ति से संबंधित है। इसके अंतर्गत मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट से संबंधित धाराएँ हटा दी गई हैं। मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र का वर्गीकरण जनसंख्या के आधार पर किया गया था, इसलिए अब कोई मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और असिस्टेंट सेशन जजेस नहीं होंगे। इसके फलस्वरूप दिल्ली उच्च न्यायालय ने 2 जुलाई को एक प्रशासनिक आदेश में राजधानी के मौजूदा मजिस्ट्रेट कोर्ट्स को जुडिशियल मजिस्ट्रेट कोर्ट्स के रूप में नामित कर दिया है। अब हम बात करते हैं चैप्टर फाइव के बारे में, जो व्यक्तियों की गिरफ्तारी से संबंधित है। इसके अंतर्गत सेक्शन 35 क्लॉज 7 के अनुसार यदि अपराध के लिए तीन साल से कम की सजा है और आरोपी व्यक्ति कमजोर या 60 साल से अधिक उम्र का है तो डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस या उसके ऊपर के रैंक के अधिकारी की पूर्व अनुमति के बिना गिरफ्तारी नहीं की जा सकती। वहीं सेक्शन 54 के अनुसार दूसरे व्यक्ति द्वारा गिरफ्तार किए जाने पर उसकी पहचान अब BNSS में इलेक्ट्रॉनिक संचार के माध्यम से दर्ज की जा सकती है। चैप्टर 6 और 7 चीजों की उपस्थिति और उत्पादन को मजबूर करने की प्रक्रिया यानी process to compel appearance and production of things से संबंधित है। इसके अंतर्गत BNSS के सेक्शन 63 में टेक्नोलॉजी की मदद से समन को जारी किया जा सकता है, जिसे कोर्ट के मोहर या डिजिटल हस्ताक्षर से प्रमाणित किया जाएगा। और साथ ही सेक्शन 64 के तहत समन को एनक्रिप्टेड या किसी अन्य इलेक्ट्रॉनिक संचार के रूप में भी जारी किया जा सकता है। सेक्शन 66 के अनुसार जब कोर्ट के द्वारा समन व्यक्ति नहीं मिलता है तो उस व्यक्ति के परिवार के वयस्क सदस्य यानी अडल्ट मेंबर के पास एक डुप्लीकेट कॉपी छोड़ा जा सकता है। पहले CrPC के तहत सिर्फ परिवार के अडल्ट मेल मेंबर को समन इशू किया जा सकता था। अब हम बात करते हैं प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर्स के बारे में। पहले CrPC में केवल 19 अपराधों में ही प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर्स को घोषित किया जा सकता था। अब BNSS में 10 साल या उससे अधिक या आजीवन कारावास या मौत की सजा वाले अपराधों में कानूनी कार्रवाई से फरार किसी भी व्यक्ति को प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर घोषित किया जा सकता है। BNSS में प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर्स के लिए भारत के बाहर स्थित उनकी संपत्ति की पहचान, कुर्की और जब्ती यानी identification, attachment and forfeiture of property के लिए एक नया प्रावधान जोड़ा गया है। और साथ ही BNSS के सेक्शन 105 में अब सर्च एंड सीजर को ऑडियो, वीडियो, इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों के माध्यम से दर्ज करने के लिए भी प्रावधान है। अब चैप्टर 10 में BNSS के सेक्शन 145 जो कि प्रोसीजर से संबंधित है, उसके अनुसार अब मेंटेनेंस की प्रोसीडिंग किसी व्यक्ति के खिलाफ उस जगह पर शुरू की जा सकती है जहां पर उसके आश्रित यानी डिपेंडेंट माता-पिता रहते हैं। चैप्टर 12 जो कि पुलिस की निवारक कार्रवाई यानी preventive action of the police से संबंधित है, उसके अंतर्गत सेक्शन 172 को जोड़ा गया है, जिसके अनुसार सभी व्यक्तियों को पुलिस अधिकारी के वैध निर्देशों का पालन करना होगा। अब आगे बढ़ते हुए हम BNSS के चैप्टर 13 जो कि पुलिस को सूचना और उनकी जांच की शक्तियों से संबंधित है, उस पर चर्चा करेंगे। इस चैप्टर में एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जीरो एफआईआर के बारे में बात की गई है। जैसा कि आपको पता होगा कि पहले CrPC के सेक्शन 154 के अनुसार पुलिस अपने अधिकार क्षेत्र में ही अपराध के खिलाफ एफआईआर को दर्ज कर सकती थी। हालाँकि विभिन्न फैसलों के अनुसार बिना ज्यूरिसडिक्शन के भी एफआईआर को अनिवार्य रूप से दर्ज करने को कहा गया है।
BNSS में सेक्शन 173 क्लॉज 1 में एक नया प्रावधान जोड़ा गया है, जिसके अंतर्गत जब किसी पुलिस स्टेशन के प्रमुख अधिकारी को कोई सूचना दी जाती है जिसमें गंभीर अपराध के बारे में बताया गया हो, तो उसे एफआईआर बुक में दर्ज करना अनिवार्य है, चाहे अपराध का क्षेत्र कहीं भी हो। सेक्शन 173 के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक संचार के माध्यम से सूचना के लिए ई-एफआईआर का प्रावधान जोड़ा गया है, जिसमें यह सुनिश्चित किया गया है कि ऐसी सूचना देने वाले व्यक्ति का हस्ताक्षर तीन दिन के अंतर्गत ई-एफआईआर रिकॉर्ड पर लिया जाएगा। सेक्शन 179 क्लॉज 1 जो कि गवाहों की उपस्थिति की मांग करने के लिए पुलिस अधिकारी के पावर के बारे में बात करती है, इसके अनुसार 15 वर्ष से कम या 60 वर्ष से अधिक आयु के किसी पुरुष, किसी महिला, मानसिक या शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्ति या गंभीर रूप से बीमार व्यक्ति को किसी अन्य स्थान पर उपस्थित होने की आवश्यकता नहीं होगी, सिवाय उनके निवास स्थान के। और साथ ही ये भी कहा गया है कि यदि ऐसा व्यक्ति पुलिस स्टेशन पर उपस्थित होने के लिए स्वेच्छा से तैयार है तो ऐसा करने की अनुमति दी जा सकती है। सेक्शन 184 के अनुसार रेप के विक्टिम के प्रशिक्षण की रिपोर्ट को रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा सात दिनों के भीतर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को भेजना होगा, जो फिर उसे मजिस्ट्रेट को आगे भेजेगा। चैप्टर 25 के सेक्शन 336 के तहत अब कोई भी पब्लिक सर्वेंट, साइंटिफिक एक्सपर्ट और मेडिकल ऑफिसर को अदालत में उपस्थित होने के लिए नहीं बुलाया जाएगा, जब तक कि किसी भी पक्ष द्वारा उस पब्लिक सर्वेंट, साइंटिफिक एक्सपर्ट और मेडिकल ऑफिसर की रिपोर्ट पर सवाल न खड़ा किया जाए। चैप्टर 26 के सेक्शन 356 में प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर की अनुपस्थिति में इंक्वायरी, ट्रायल और जजमेंट से संबंधित प्रावधान जोड़े गए हैं। वहीं चैप्टर 29 के तहत सेक्शन 398 को जोड़ा गया है, जो कि प्रत्येक राज्य सरकार से विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम बनाने को सुनिश्चित करता है। मालिमत कमेटी और लॉ कमीशन की 14th, 154th, 172nd, 178th और 198th रिपोर्ट्स ने विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम को रेखांकित किया था। supreme court ने 2018 में महेंद्र चावला केस में इस योजना को कानून के रूप में अनिवार्य बनाया था, जब तक कि लेजिस्लेटिव एक्शन नहीं उठाया गया। साल 2019 में विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम पर गृह मंत्रालय द्वारा सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को निर्देश जारी करने के बावजूद BNSS के लागू होने तक इस पर कोई भी कानूनी प्रावधान नहीं बनाया गया। अब चैप्टर 34 में सेक्शन 472 को जोड़ा गया है, जिसके अंतर्गत डेथ सेंटेंस के केसेस में मर्सी पिटिशन यानी दया याचिका से संबंधित प्रावधान को जोड़ा गया है। सबसे आखिर में चैप्टर 39 में सेक्शन 530 को जोड़ा गया है, जिसके अनुसार ट्रायल और प्रोसीडिंग्स अब इलेक्ट्रॉनिक मोड में की जा सकेंगी। और इसी के साथ अब हम इस सीरीज को समाप्त करते हैं। इस वीडियो में केवल किए गए बदलावों का एक संक्षिप्त सारांश है। इन प्रावधानों के बारे में विस्तार से जानने के लिए हमारे वेबसाइट www.livelaw.in पर जरूर विजिट करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और ऐसे ही और legalupdates के लिए फॉलो करें live law. Thank you.